नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास Samsung Galaxy Note Edge है या नोट सीरीज़ का कोई भी पुराना फ़ोन है तो यहाँ पे आप नोटिफिकेशन customise कैसे कर सकते हैं, कैसे आप टर्न ऑफ कर सकते हैं, कंटेंट हाइड कर सकते हैं लॉक स्क्रीन से, फुल सेटिंग बताने वाली हूँ। तो इसके लिए आप जाएंगे यहाँ पे सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको साउंड एंड नोटिफिकेशन का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है। इस टाइप से ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे आप चाहो तो नोटिफिकेशन का रिंगटोन चेंज कर सकते हैं, बाकी यहाँ पे नोटिफिकेशन की इतनी सेटिंग्स आ जाती हैं जिसमें आप do not disturb use कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह नहीं चाहिए और इसको यूज़ करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे नोटिफिकेशन ऑन लॉक स्क्रीन, तो यहाँ पे ना मैंने हाइड कंटेंट पे क्लिक कर रखा है ताकि यहाँ पे नोटिफिकेशन जो आता है ना उसके कंटेंट होते हैं लॉक स्क्रीन पे ना शो हो, अनलॉक करने के बाद शो हो। और इसके बाद एप्लीकेशन नोटिफिकेशन आ जाते हैं। तो ये सारी एप्लीकेशन है जिसकी तरफ से आपको नोटिफिकेशन रिसीव होते हैं आपके फ़ोन में, तो इसको आप ऑल करके रखेंगे। और इसके बाद यहाँ पे अगर आपको इसका नोटिफिकेशन बंद करना है तो यहाँ से आप बंद कर देंगे, बैक कर देंगे। कुछ सिस्टम वाले होते हैं वो बंद नहीं होते हैं और कुछ ऐसे एप्लीकेशन होते हैं जो अनइंस्टॉल भी हो जाते हैं, बंद भी हो जाते हैं। तो इसमें ऑल नोटिफिकेशन का ऑप्शन आएगा तो इसको आप बंद कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे आपके प्रायोरिटी के हिसाब से आप मोर सेटिंग पे जाके इसके ये सारे नोटिफिकेशन ये सब बंद बंद कर सकते हैं, चालू कर सकते हैं। और सारे नोटिफिकेशन बंद करने हैं तो यहाँ पे आप ऐसे कर देंगे तो इसके सारे नोटिफिकेशन बंद हो जाएंगे। ठीक है, देख सकते हैं ये ब्लॉक्ड है और यहाँ पे ये है, और जो अलाउ है इसी के मैसेज रिसीव होंगे। अभी आपको चालू करना है तो यहाँ पे जहाँ पे ब्लॉक्ड लिखा है ना उस पर आप क्लिक करके इसे ऑन कर देंगे तो आपके नोटिफिकेशन रिसीव होने स्टार्ट हो जाएंगे। इसके बाद आपको बैक कर देना है। और यहाँ पे अगर आप आ, ने किसी एप्लीकेशन को परमिशन वगैरह उल्टी सीधी दे दी है और आपको पता नहीं चल रहा है कि आपने कौन सी एप्लीकेशन को बंद कर दिया है, कोई सी स्टार्ट नहीं हो रही है, अगर एप्लीकेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है तो यहाँ पे ना आप ऐसे थ्री डॉट पे जाएंगे, रीसेट ऐप प्रेफरेंसेस पे क्लिक करेंगे तो आपकी जितनी भी एप्लीकेशन की प्रॉब्लम्स है वो फिक्स हो जाएंगी, वो बिल्कुल फ्रेश हो जाएगी, न्यू एज अ न्यू जैसा आपने इंस्टॉल किया है। ठीक है, इसके बाद बैक कर लेंगे और यहाँ पे ये है तो इसे आप ऑन करके रखेंगे। ठीक है, तो इतनी सेटिंग आप कर लीजिएगा नोटिफिकेशन की। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।